Hello and welcome to WsCube Tech. मैं हूं बीके सिंह और आज के इस Matlab Tutorial के अंदर हम देखने वाले हैं Simulink के अंदर Open Loop System को कैसे डिज़ाइन करते हैं। तो अगर मैं Open Loop System की बात करूं तो Open Loop System सिंपल सा होता है, जिसके अंदर हम सिर्फ इनपुट प्रोवाइड करते हैं और उसके साथ कुछ ना कुछ गेन अप्लाई करते हैं और हमारे पास आउटपुट आ जाता है, यानी कि सिंगल डायरेक्शन या वन डायरेक्शन बोलते हैं अंदर, जिसके अंदर हम कुछ इनपुट प्रोवाइड करेंगे इन टर्म्स ऑफ वोल्टेज, उसको फिर हम गेन से मल्टीप्लाई करेंगे और आउटपुट में हमारे पास जो भी आउटपुट आएगा that is open loop system. और क्लोज लूप सिस्टम में क्या होता है कि क्लोज लूप सिस्टम के अंदर हमारे पास कुछ आउटपुट से फीडबैक आता है इनपुट के अंदर, तो यानी कि ये लूप क्लोज होता है। तो अभी हम Open Loop System को डिज़ाइन करेंगे Simulink के अंदर। तो इसको डिज़ाइन करने के लिए हम सिंपल सा एक साइनसॉइडल वेव लेंगे और एक गेन लेंगे और उसको हम चेक करेंगे आउटपुट के अंदर कि गेन के अकॉर्डिंग हमारा जो इनपुट वेव है वो मल्टीप्लाई होके आ रहा है या नहीं आ रहा है। तो चलिए इसके लिए Simulink ब्लॉक के अंदर चलते हैं। तो चलिए ये हमने Simulink लाइब्रेरी ब्राउज़र ओपन कर रखा है, यहाँ से एक मॉडल फाइल ओपन कर लेते हैं और इसके अंदर हम इसको सेव कर देते हैं। इस फाइल का नाम देते हैं ओपन लूप, ओपन लूप वन, और इसको सेव कर देते हैं अपने डिज़ायर्ड लोकेशन पे। तो चलिए इसके अंदर अब हमें सिंपल सा एक इनपुट लेना है और इनपुट के अंदर हम ले रहे हैं दैट इज़ साइनसॉइडल वेव। तो हम सोर्सेस के अंदर जाएंगे Simulink लाइब्रेरी ब्राउज़र के अंदर और यहाँ से हम साइन वेव को ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे अपने मॉडल फाइल के अंदर। उसके बाद हम इसके अंदर एक गेन लेंगे। तो गेन लेने के लिए आप कॉमनली यूज ब्लॉक्स के अंदर जाएंगे और यहाँ से गेन ब्लॉक को सेलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ से गेन ब्लॉक को सेलेक्ट किया और हमने अपने मॉडल फाइल के अंदर इनपुट कर दिया। उसके बाद हमें सिंक पे जाना है और सिंक के अंदर हम डायरेक्टली स्कोप के अंदर जाएंगे, जिसके अंदर हम आउटपुट चेक कर सकते हैं, उसको ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे अपने मॉडल फाइल के अंदर। अब यहाँ पे देखिए हम दो चीज़ें देखना चाहेंगे, एक तो इनपुट हमारे पास क्या है और एक हमारे पास गेन के साथ मल्टीप्लाई होने के बाद आउटपुट क्या आ रहा है। तो हम स्कोप के अंदर इसके जो एक्सेस है वो चेंज कर देते हैं। तो नंबर ऑफ एक्सेस इसके अंदर हम टू कर देते हैं ताकि हम टू इनपुट देख सकें एक साथ। तो चलिए हमने अप्लाई कर दिया और ओके कर दिया। तो चलिए मैं यहाँ पे साइन वेव को कनेक्ट कर देता हूँ डायरेक्टली हमारे स्कोप से। उसके बाद इसका जो इनपुट आएगा उसको हम गेन से कनेक्ट कर देते हैं और ये हमारे पास इस तरीके से आउटपुट आ जाएगा। यहाँ पे ध्यान दीजिए रेड लाइन है, इसका मतलब कनेक्ट नहीं हुआ है, आपको एकदम फर्म ब्लैक लाइन लाना है तभी कनेक्शन होगा। तो ये कनेक्ट हो गया। अब इनपुट हमारे पास ऑलरेडी वन वोल्ट एम्पलीट्यूड दे रखा है और वन रेडियन फ्रीक्वेंसी दे रखी है, तो हम इसको एज इट इज़ रखते हैं और फिर इसको एक बार रन करते हैं। तो जैसे ही हम रन करेंगे तो हमारे पास आउटपुट आ जाना चाहिए, जिसके अंदर अभी गेन वन है तो इनपुट और आउटपुट दोनों सेम आना चाहिए। तो आप यहाँ से देख सकते हैं कि हमारे पास जो इनपुट था वो एज इट इज़ आउटपुट के अंदर आया।
तो इसके अंदर हमने गेन की वैल्यू कोई भी चेंज नहीं की थी। तो यहाँ पे गेन की वैल्यू अगर हम चेंज करते हैं, सपोज मैं टेन कर देता हूँ तो आउटपुट क्या आएगा हमारे पास, टेन टाइम्स ऑफ इनपुट, जो स्कोप के सेकेंड पार्ट में आएगा। तो चलिए मैं इसको रन करता हूँ एक बार और इस पर डबल क्लिक करता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, इसको ऑटो स्केल करते हैं। तो ऑटो स्केल करने पे देखिए यहाँ पे जो इनपुट है था हमारे पास वो मैक्सिमम वन वोल्ट तक जा रहा था और मिनिमम माइनस वन वोल्ट तक जा रहा था। लेकिन जब हमने उसको गेन टेन से मल्टीप्लाई किया तो वन वोल्ट इंटू टेन हमारे पास टेन वोल्ट तक आउटपुट जाएगा। दैट इज़ ज़ीरो से देखिए टेन तक पॉजिटिव के अंदर और ज़ीरो से लेके टेन तक नेगेटिव के अंदर। तो ये हमारा गेन के साथ मल्टीप्लाई होकर आउटपुट आ रहा है। तो ये हमारे पास इसको बोल सकते हैं this is an open loop system, जिसके अंदर वन डायरेक्शनल आउटपुट आता है, यानी इनपुट हमने कुछ भी दिया उसको गेन से मल्टीप्लाई किया तो हमारे पास जो आउटपुट आएगा that is open loop output of the system. तो इस तरीके से हम सिस्टम को डिज़ाइन कर सकते हैं। तो ये जस्ट बेसिक सिमुलेशन था जिसके अंदर एक आइडिया देना था आपको कि Open Loop System को हम कैसे डिज़ाइन कर सकते हैं। तो होपफुली आप लोगों को ये वीडियो समझ में आ गया होगा। तो अगर समझ में आ गया तो आप इसी के अंदर अलग अलग वैल्यूज़ चेंज करके आप इसकी प्रैक्टिस कर सकते हैं, अलग अलग गेन की रेशियो लेके रख सकते हैं। तो गेन का रेशियो हम कैसे लेते हैं इसके अंदर, इस पर आप डबल क्लिक करेंगे, यहाँ टेन की जगह सपोज़ मैं टेन बाई टू रखना चाहता हूँ या थ्री बाई टू रखना चाहता हूँ। तो चलिए सपोज़ मैं थ्री बाई टू रखना चाहता हूँ, तो आइदर आप कैलकुलेट करके रख दें, यानी three by two one point five रख दें, या फिर three by two as it is लिख सकते हैं और इसको आप अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए इसके अंदर element wise gain K equals to K dot star U लिखा हुआ है। तो इसके लिए जो इनपुट आता है ये इनपुट एज अ यू काम करेगा और के जो हमने गेन यहाँ पे वैल्यू दी है उससे मल्टीप्लाई होगा और आउटपुट में हमारे पास वाई आ जाएगा। तो चलिए थ्री बाई टू लिखेंगे तो थ्री बाई टू आ जाएगा, वन पॉइंट फाइव लिखेंगे तो वन पॉइंट फाइव आ जाएगा और इसको आप ओके कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप यहाँ पे सिग्नल की वैल्यू भी चेंज कर सकते हैं। सिग्नल की वैल्यू यानी एम्पलीट्यूड अभी हमारे पास वन आ रहा है, तो इसको अगर मैं टेन रखना चाहूँ इनिशियली तो आप टेन रख सकते हैं। आप फ्रिक्वेंसी चेंज करना चाहें तो फ्रिक्वेंसी भी चेंज कर सकते हैं। सैम्पल टाइम भी आप अपने हिसाब से चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे मैं अभी सिर्फ एम्पलीट्यूड चेंज कर रहा हूँ और अप्लाई कर रहा हूँ और फिर ओके कर रहा हूँ। तो यहाँ पे देखिए पहले वाले के अंदर गेन हमारे पास टेन है तो एम्पलीट्यूड हमारे पास क्या आएगा, टेन ही आएगा और यहाँ थ्री बाई टू से मल्टीप्लाई हो गया तो ये आ जाएगा फिफ्टीन वोल्ट। तो यानी पहले वाले के अंदर टेन वोल्ट आना चाहिए, दूसरे वाले के अंदर फिफ्टीन वोल्ट आउटपुट आना चाहिए। तो चलिए मैं इसको रन करता हूँ। रन करने के बाद इसके अंदर आउटपुट देखते हैं, इसको ऑटो स्केल कर देते हैं और फिर ये देखिए हमारे पास जो मैक्सिमम इनपुट के अंदर जा रहा था वो टेन वोल्ट पॉजिटिव और टेन वोल्ट नेगेटिव। अब हमारे पास जो आउटपुट आ रहा है, क्योंकि गेन हमने थ्री बाई टू कर दिया, थ्री बाई टू यानी वन पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई कर दिया, तो इनपुट में जो भी वैल्यू आ रहा है वो वन पॉइंट फाइव टाइम्स मल्टीप्लाई आ जाएगा आउटपुट के अंदर। तो यहाँ पे देखिए ये फिफ्टीन वोल्ट आउटपुट आ रहा है यहाँ पे, और ये हमारे पास इसके अंदर इनपुट के अंदर टेन वोल्ट आ रहा था, यानी कि ये वन पॉइंट फाइव टाइम्स मल्टीप्लाई हो गया। सिमिलरली पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों हाफ के लिए ये गेन से मल्टीप्लाई हो गया।
तो ये तो था हमारा Open Loop System. तो चलिए इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ और टॉपिक्स के साथ। तब तक के लिए थैंक यू।